नमस्कार दोस्तों, welcome to ALLEN Smart Learning. आज का हमारा वीकली Current Affair session start होता है। इस सेशन के अंदर हम इस सप्ताह के जो भी इंपॉर्टेंट Current Affairs हैं उनका डिस्कस करेंगे, जो कि वन डे प्रैक्टिकल या फिर आपका कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशंस के लिए काफ़ी यूजफुल रहेंगे। तो हम बात करते हैं सबसे पहले एक खबर की जो आ रही है Nasa से। जी हाँ, Nasa से। Nasa का एक रोवर या आप कह सकते हैं एस्ट्रोबायोलॉजिकल लेबोरेटरी, वो अभी अभी लैंड हुआ है Mars पे, यानी मंगल ग्रह पे। जी हाँ, लाल ग्रह जो Mars के नाम से जाना जाता है या मंगल ग्रह भी जिसे हम कहते हैं, वहां ये जो रोवर है वो लैंड हुआ है। इस रोवर की क्या उपयोगिता है? मेनली ये रोवर वहां पे माइक्रोबियल लाइफ एग्जिस्टेंस के बारे में जानकारी इकट्ठी करेगा। ये एक क्रेटर है जिस क्रेटर में पहले नदियां रही हैं, झील रही है, उस क्रेटर में ये लैंड हुआ है और वहां के माइक्रोबियल जो लाइफ है उसका एनालिसिस ये करेगा। तो आइए इसके बारे में कुछ इंपॉर्टेंट जो पॉइंट्स हैं उनकी जानकारी हम लेते हुए चलते हैं। सबसे पहले नाम Perseverance नाम है इस रोवर का जो कि Mars पे लैंड हुआ है। ये मेनली एक एस्ट्रोबायोलॉजी लेबोरेटरी है। ये पॉइंट आपको याद रखना है कि किससे रिलेटेड है। दूसरा इंपॉर्टेंट है क्रेटर। जिस क्रेटर पे ये लैंड हुआ है, जिस क्रेटर में लैंड हुआ है वो है जे जीरो। ये क्रेटर है जहां ये लैंड हुआ है। इसके अलावा इसके साथ एक इंडो अमेरिकन साइंटिस्ट का नाम लिंक्ड है और वो नाम है स्वाति मोहन। जी हाँ, स्वाति मोहन वो साइंटिस्ट हैं जिन्होंने एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है इस मिशन में। तो ये कुछ पॉइंट्स हैं जो आपको याद करते हुए चलने हैं। चलिए अब आगे नेक्स्ट न्यूज के ऊपर चलते हैं और उसको एनालाइज करते हैं। अगला जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो INDIA की Mapping Policy से रिलेटेड है। प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए यहाँ से बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चंस बन सकते हैं। INDIA ने अपनी Mapping Policy को लिबरलाइज किया है। तो आइए देखते हैं कि क्या वो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जिनकी जानकारी हमें होनी चाहिए। पहला है कि जो नई Mapping Policy है, यानी जो न्यू Mapping Policy है, that's specially for Indian companies. यहाँ आपको ये ध्यान देना है कि ये Mapping Policy केवल और केवल इंडियन कंपनीज के लिए ही है, उन्हें ही जियो स्पेशल डाटा को यूज करने के लिए अलाउ किया जाएगा इंडियन गवर्नमेंट के द्वारा। अगर आप चाहें कि गूगल या आप चाहें कि अमेजन या आप कहें कि माइक्रोसॉफ्ट, ये कंपनियां अगर INDIA के मैपिंग डाटा का यूज करना चाहती हैं तो उन्हें टाई अप करना पड़ेगा इंडियन कंपनीज के साथ और तभी उनका ये यूज कर सकती हैं। तो पहला इंपॉर्टेंट पॉइंट है स्पेशली फॉर इंडियन कंपनीज। दूसरा है कि जियो स्पेशल डाटा है वो अब तक रेस्ट्रिक्टेड था और उसको एक सिंगल कंपनी जो इंडियन गवर्नमेंट की कंपनी थी आप कह सकते हैं वो यूज करती थी, द सर्वे ऑफ INDIA. उसको जनरल स्टार्टअप्स के लिए, जनरल कंपनीज के लिए, प्राइवेट कंपनीज के लिए अलाउ नहीं किया जाता था और अभी उसमें बहुत ज़्यादा लिबरलाइजेशन किया गया है, नई नई कंपनियों को मौका दिया गया है, नए नए स्टार्टअप को मौका दिया गया है। आगे अगर हम बात करें, आपके मन में होगा कि अगर हमारे जियो स्पेशल डाटाज को अगर आप एक प्राइवेट कंपनी को देते हैं तो आप कैसे उनके ऊपर कंट्रोल रख पाएंगे, क्या होगा अगर उनका मिसयूज हुआ, तो इस बारे में हम जानकारी चलते हैं। तो देखिए इसमें होगा क्या कि ये जो डाटा है वो केवल एपीआईज के थ्रू ही अवेलेबल रहेंगे।
एपीआईज यानी एप्लीकेशन प्रोग्राम इंटरफेस, जैसे कि आप यूज करते हैं गूगल मैप, उस टाइप के आप एक इंटरफेस पे यूज करते हैं, आप उसे डाउनलोड नहीं कर सकते, सिर्फ यूज कर सकते हैं, उस डाटा को रीयूज नहीं कर सकते, रीसेल नहीं कर सकते। तो वही एपीआईज के थ्रू ही ये जो डाटा है वो अवेलेबल रहेंगे। That do not allow data to pass through licensee company और its server. Reuse and resale is prohibited. जो नया लॉ आ रहा है, पॉलिसी आ रही है, उसमें ये प्रोहिबिशंस हैं कि आप रीयूज और रीसेल नहीं कर सकते उस डाटा को। अभी इसका जैसे आप जानते हैं गूगल मैप उसी तरह का एक इंटरफेस लेके आ रही है कंपनी मैप माई INDIA, और वो किसके साथ पार्टनरशिप करके रखे, इसरो। इसरो पार्टनरशिप के साथ और मैप माई INDIA की जो पार्टनरशिप है, इन दोनों के मिलके एक अल्टरनेटिव गूगल मैप्स का ये लोग लेके आने वाले हैं। तो ये एक यूज हुआ आपका इंडस्ट्री में कि किस तरीके से जो नई पॉलिसी है वो यूजफुल रहेगी। उसके अलावा भी इस पॉलिसी के बहुत सारे अलग-अलग यूज हो सकते हैं। अलग-अलग जो स्टार्टअप्स हैं, अलग-अलग जो स्टार्टअप्स हैं वो बहुत सारे ऐसे नए-नए आपके टूल्स बनाएंगे जो कि हमारे यूज़ में रहेंगे, हमारी फार्मिंग के लिए काफ़ी यूज़फुल रहेगा ये। साथ में एक गवर्नमेंट की एक और पहले से योजना चल रही है, स्वामित्व योजना, उसमें ये बड़ा यूज़फुल रहेगा। तो हम यहाँ पे स्वामित्व योजना का भी डिस्कशन करते हुए चलते हैं। देखिए, स्वामित्व जो स्कीम है ये स्कीम मेनली सर्वे है। अगर इसकी फुल फॉर्म देखें तो survey of village and mapping with improvised technology in village areas, ये मेनली स्वामित्व है। स्वामित्व जो स्कीम है ये ministry of Panchayati Raj, state Panchayati Raj departments, state revenue departments and survey of India. अब जैसे आप यहाँ देख रहे हैं कि अब तक सर्वे ऑफ INDIA इसके साथ लिंक था, अब दूसरे जो प्राइवेट प्लेयर्स हैं वो भी इस फील्ड में आएंगे और ये जो काम है ये बहुत ईजी हो जाएगा हम लोगों के लिए। आगे अगर इसकी बात करें तो इस स्कीम को, इसका जो मेन एम रहा है वो प्रॉपर्टी वैल्यूडेशन सॉल्यूशंस के रूप में रहा है। यानी rural एरियाज में आपके जो प्रॉपर्टी है, आपका जो लैंड है, उसके क्या डायमेंशंस हैं, वो अभी भी आपके अंडर में है या नहीं है, उस पर कहीं आपका अतिक्रमण तो नहीं हो रहा है, उसकी अवेलेबिलिटी, ये सारी चीज़ें इससे लिंक्ड रहेंगी। आप जानते हैं कि कोई भी कंपनी अगर आपको लोन देना चाहती है अगेंस्ट लैंड, तो उसके लिए भी बहुत ईजी रहेगा उन डाटा को एक्सेस करना और उस पर स्वामित्व को वेरीफाई करना। तो ये सारी चीज़ें इसमें लिंक रहेंगी। ये technology continuous operating references stations के थ्रू और ड्रोन टेक्नोलॉजी का यूज करके एक मैपिंग या मैप्स ड्रॉ करेगी जो कि ऑनलाइन अवेलेबल रहेंगे। इसके अलावा इसमें जो इंपॉर्टेंट बनता है कि ये लॉन्च हुई थी अप्रैल ट्वेंटी फोर्थ, अप्रैल 24 2020 को ये लॉन्च की थी और पंचायती राज डे भी उस दिन होता है। नेशनल पंचायती राज डे जो है वो अप्रैल 24 को मनाया जाता है। तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जो आपको रिगार्डिंग स्वामित्व याद रखने हैं और नई Mapping Policy कैसे स्वामित्व को हेल्प करेगी ये भी आपकी जानकारी में होना चाहिए। अब आगे बात करते हैं हम फेमिना मिस INDIA 2020 की।
इस बार का फेमिना मिस INDIA 2020 कॉन्टेस्ट जो है वो कहाँ ऑर्गेनाइज हुआ है, क्या आप आंसर कर सकते हैं इसको? जी हाँ, आप बिल्कुल सही सोच रहे हैं, इस बार ये डिजिटली ऑर्गेनाइज हुआ है। First time in the history of Femina Miss India the entire process of the contest was held digitally. ये आपको एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो कि याद रखना है इस कॉन्टेस्ट के बारे में। अब हम बात करते हैं यहाँ रिजल्ट्स की कि कौन विनर रहे हैं, कौन रनर अप रहे हैं और कौन ग्रैंड विनर अप रहे हैं। तो देखिए, इसमें हम बात करें तो विनर हैं इसकी मानसा वाराणसी। ये पॉइंट है, ये आपको याद रखना है, ये नाम आपको याद रखना है। और ये तेलंगाना से हैं, मिस तेलंगाना है ये। और अगर आप वाराणसी से कंफ्यूज हो रहे हैं तो वो उनका सरनेम है, that's not from Uttar Pradesh. दूसरा हम बात करते हैं यहाँ कि फेमिना मिस ग्रैंड INDIA 2020 कौन रही है, तो वो हरियाणा से रही हैं मानिका श्योकान। मानिका श्योकान जो हैं वो हरियाणा से हैं और वो ग्रैंड INDIA 2020 या आप कहें तो फेमिना मिस ग्रैंड INDIA 2020 की विनर रही हैं। अब हम बात करते हैं रनर अप की, तो फेमिना मिस INDIA 2020 रनर अप जो रही हैं वो रही हैं मान्या सिंह यूपी से। ये जो मान्या सिंह हैं ये इन दिनों काफ़ी फेमस चल रही हैं आपके सोशल मीडिया नेटवर्क्स पे और इसलिए ये इंपॉर्टेंट हो जाती हैं आपके एग्जाम के रिगार्डिंग। आपको कंफ्यूज नहीं होना है, ये रनर अप हैं और ये विनर हैं। मान्या सिंह जो हैं वो एक ऑटो ड्राइवर की बेटी हैं और इसी वजह से, उनके संघर्ष की वजह से और इस स्तर तक पहुंचने के लिए उन्होंने जिन परिस्थितियों से वो गुजरी हैं उन सब की वजह से सोशल मीडिया पे ये एक सनसनी बनी हुई हैं इस वक्त। तो मान्या सिंह के बारे में आपको रखना है कि they are from UP and Mansa Varanasi हैं, they are from Telangana not from UP. तो ये पॉइंट आपके एग्जाम के रिगार्डिंग आपको याद रखना। इस सप्ताह का अगला जो इम्पोर्टेंट पॉइंट है जिसके रिगार्डिंग हम डिस्कशन करेंगे अभी वो है INDIA and UK meets ahead of COP 26। जी हाँ, कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज 26 जो कि ग्लासगो इंग्लैंड में होने वाला है, उससे पहले INDIA और यूके यूनाइटेड किंगडम्स के जो प्रतिनिधि हैं उन्होंने मुलाकात की। इसके बारे में हम यहाँ कुछ जानकारी लेते हुए चलते हैं क्योंकि ये एक इम्पोर्टेंट पॉइंट बनता है रिगार्डिंग योर कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशंस। तो देखिए, सबसे पहले जो चीज़ आपको यहाँ याद रखनी है वो है कॉप 26। कॉप 26 यानी कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज 26, ये इस बार होने वाला है इंग्लैंड में, यानी इंग्लैंड इसको होस्ट कर रहा है। जी हाँ, इंग्लैंड होस्ट है कॉप 26 का। और अगर बात करें इसकी को होस्ट की तो साथ में इटली इसको को होस्ट करेगा। जी हाँ, इटली और इंग्लैंड ये दोनों मिलकर कॉप 26 को इस बार होस्ट कर रहे हैं। आगे हम बात करते हैं आलोक शर्मा जी हाँ, ये नाम आपको याद रखना है। ये प्रेसिडेंट डेजिग्नेट हैं कॉप 26 के। तो प्रेसिडेंट डेजिग्नेट कौन है कॉप 26 के? तो आलोक शर्मा, ये हमको याद रखना है। दूसरा एक इंपॉर्टेंट पॉइंट आता है, वो आता है आपका एनडीसी, जिसके रिगार्डिंग ये मीटिंग हुई है, नेशनल डिटरमाइंड कंट्रीब्यूशन। ये क्या है? तो देखिए एनडीसी जो है उसमें क्या था कि कॉप 21 जो हुआ था, यानी कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज 21 जो हुआ था, यहाँ पे हम डिस्कस करते हैं कॉप 21 के बारे में। वो हुआ था पेरिस में, इंग्ल-, फ्रांस, पेरिस फ्रांस में कॉप 21 हुआ था। पेरिस फ्रांस के कॉप 21 में वहां पे एक एग्रीमेंट हुआ था जिसे पेरिस एग्रीमेंट के नाम से जाना जाता है। जो पेरिस एग्रीमेंट था वो एक लीगल वाइंडिंग थी, legal binding of the participants. इसमें 196 कंट्रीज ने पार्टिसिपेट किया था। जी हाँ, 196 कंट्रीज ने पार्टिसिपेट किया था और एक लीगल वाइंडिंग की थी रिगार्डिंग क्लाइमेट चेंज, यानी क्लाइमेट चेंज के रिगार्डिंग एक लीगल वाइंडिंग की बात हुई थी पेरिस एग्रीमेंट में। और उसी में कहा गया था एनडीसी के बारे में। एनडीसी में आपको पोस्ट 2020 के लिए अपने क्लाइमेट एक्शन से रिलेटेड या क्लाइमेट चेंज से रिलेटेड जो गोल निर्धारित किए हैं देशों ने, उनको बताना था और उनको ही हम नेशनल डिटरमाइंड कंट्रीब्यूशंस कहते हैं। यानी एनवायरनमेंट को सुरक्षित रखने के लिए आपका जो कंट्री है वो कौन-कौन से कंट्रीब्यूशंस दे रहा है पोस्ट 2020, उनके बारे में ही एनडीसी में बात की गई है। और इसी के रिगार्डिंग, क्योंकि अब 2021 आ रहा है, इसकी मीटिंग होने वाली है कॉप 26 की, तो उसके रिगार्डिंग उन लोगों ने आपस में बातचीत की, यानी INDIA और इंग्लैंड। दूसरी बात यहाँ पे जो मैं आपको बताता हुआ चलूँ और जो इम्पोर्टेंट भी है वो ये है कि पहले जो कॉप 26 था ये होने वाला था नवंबर दिसंबर 2020 में, लेकिन आप कह सकते हैं कोविड नाइन्टीन की वजह से ये एक साल बाद यानी 2021 में अभी आयोजित किया जाएगा। अब आगे जो हम डिस्कस करने वाले हैं वो हैं मैवरिक मसीहा। जी हाँ, एन टी रामाराव, नाम तो आपने सुना ही होगा, बहुत बड़े पॉलिटिशियन रहे हैं, उससे पहले एक अच्छे तेलुगु एक्टर भी रहे हैं, काफ़ी प्रभाव रहा है वहाँ के जन मानस में इनका। तो इसकी जो उनकी जो बायोग्राफी है उसका नाम है मैवरिक मसीहा। ये बायोग्राफी है एन टी रामाराव की। एन टी रामाराव यानी बात करें तो नंदमुरी तारक रामाराव की, जिन्हें एन टी आर के नाम से भी जाना जाता है। ये एक फिल्म स्टार ही नहीं रहे, बल्कि जैसा मैंने कहा पॉलिटिक्स में भी इन्होंने काफ़ी अपना पावर कैप्चर किया है आंध्र प्रदेश में। तो इनके बारे में हम बताते हैं कि बात है 1982 के आसपास की, तब ये फिल्मों में काम किया करते थे और एक फेमस एक्टर थे तेलुगु के। तभी इन्होंने एक पार्टी बनाई, तेलुगु देशम पार्टी, 1982 में ये पार्टी बनाई थी और बहुत ज़्यादा बहुमत के साथ उस वक्त ये वहाँ विजयी हुए और आंध्र प्रदेश में इन्होंने अपनी गवर्नमेंट बनाई। अब होता क्या है कि जैसे ही इनको उस वक्त कुछ हार्ट प्रॉब्लम्स थी और हार्ट अटैक होता है, तो इनके जो साथी थे उन्होंने वहाँ पे सीएम का पद ग्रहण कर लिया था किसी कारण से। तो इसके बाद इनका काफ़ी ड्रामेटिकल रहे हुए दोबारा सीएम बने, फिर दोबारा से इन्होंने चुनाव लड़े। कई बार इन्होंने अपने मित्रों के लिए भी प्रचार किया है तमिलनाडु में, ऐसी बहुत सारी चीज़ें हैं। एक और इम्पोर्टेंट फैक्ट जो इनके साथ जुड़ा हुआ है वो ये है कि ये पहले ऐसे पॉलिटिशियन रहे हैं जिन्होंने रथ यात्राओं का प्रचलन शुरू किया था। जी हाँ, आजकल आप देखते होंगे बहुत सारे पॉलिटिशियंस हैं वो रथ यात्राएं निकालते हैं, तो इसकी जो शुरुआत थी वो एन टी रामाराव ने ही की थी। तो पहला है इनसे रिलेटेड जो फैक्ट है वो है तेलुगु देशम पार्टी, ये 1982 में इन्होंने बनाई थी और तभी ये सीएम भी बने थे। दूसरा है रथ यात्रा से रिलेटेड, रथ यात्रा की जो पॉलिटिकल रथ यात्रा कह सकते हैं आप, उसकी जो शुरुआत है चुनाव प्रचार में जो रथ यात्रा का यूज किया जाता है वो भी इन्होंने ही शुरू किया था। तो इन दो चीज़ से हैं। मैवरिक मसीहा नाम है इनकी बायोग्राफी का और उसके राइटर हैं रमेश खंडोला। तो ये पॉइंट जो हैं वो आपको याद करते हुए इसी के साथ हमारा जो वीकली Current Affair एनालिसिस है वो हम यहीं रोकते हैं और आपके लिए छोड़े जा रहे हैं दो क्वेश्चंस। जी हाँ, पहला क्वेश्चन है वो है ISRO has announced to provide mapping and portal and geospatial services nationally with which company? Map My India, Google, Microsoft and Jio. इसका जो आंसर है वो आज के हमारे डिस्कशन के अंदर आपको मिल जाएगा। दूसरा क्वेश्चन है which is world's biggest cricket stadium. इसके लिए मैं आपको एक हिंट दे देता हूं कि आने वाली 24 फरवरी को इंग्लैंड और INDIA के बीच जो थर्ड टेस्ट क्रिकेट मैच है वो इसी स्टेडियम में होने वाला है और इसके बारे में हम डिस्कस करेंगे हमारे अगले वीक के Current Affair सेशन में। इसके साथ ही thanks, thanks a lot for watching this video. Like and subscribe our channel और आपकी कुछ भी क्वेरीज हैं क्वेश्चंस के रिगार्डिंग वो आप हमसे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। All the best for your exams.